मेरा नाम है अमित खटर हम कर रहे हैं MasterCamp 2022 तो इसके अंदर हम कुछ 3D की प्रोग्रामिंग देखेंगे कि अगर मेरे पास कोई 3D मॉडल है तो उसके अंदर मैं काम कैसे कर सकता हूं तो उसके लिए एक हम छोटा सा कोई मॉडल खोल लेते हैं और उसको मशीनिंग करके देखेंगे कि क्या चीज करने के लिए हमारे को क्या-क्या आप्शन की जुरुत को है तो यह मेरे पास एक अल्रडी मॉडल है जिसको मुझे मशीनिंग करना है तो सबसे पहला काम क्या करू होगा मैं आपवेस है मिलिंग मशीन लोगा तो यह फाइल को सेव करते रहना है साथ-साथ तो यह अच्छी आदा होती है कि अगर साथ-साथ सेव करेंगे तो वीडियो देखने का बैस तरीका क्या है कि जैसे-जैसे मैं यहां पर कर रहा हूं वैसे-वैसे करेंगे तो प्राड जो अपरेटर है उसको इजी कहां पर रहता है मैं तो इसकी एसाफस दो आं गोटों स्थाप च्रीट कर सकते हैं पर श्टाॉक सेटबने जाएंगे जाएंगे अ ऐसतां कि करेंगे साथ भी hon करते हैं ताकि मैं मोटा-mोटा material cutting कर सकूं हुआ जिस भी pocket के अंदर क्लिक कर दूंगा double click किया मैंने यहां पर को लिखा हुआ है डबल click to select a Feature तो जिस feature पर मैं क्लिक कर दूंगा और उसको एक containment boundary दे दूंगा उस boundary के अंदर अंदर जो है मेरा टूल टूल चले तो टूल के लिए हम कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं वैसे तो पर हम फिल्टर आउन कर लेते हैं एंड में और मैं ले लेता हूं तकरीबन बड़ा भी ले सकते हैं 10 mm का ले रहा हूं है टूल नंबर जरूर देना है कि लेंथ ऑफसेट टूल का डायामेटर आ रहा है कॉर्णर रेडियस अगर है तो वह आ रहा है फीडरेट स्पिंडल स्पीड सब कुछ आ रहा है यहां पर तो जितनी वैल्यू देना चाहता हूं वह देने के बाद यहां पर कमेंट भी लिख सकते हैं यहां तो कमेंट में लिख दूँआ है यहां पर कैंट सॉल्यूशन कुछ भी जो भी हम यहां पर लिखेंगे वह हमारा नोटपैड में आए जो भी नोटपैड में जो हमारा प्रूग्राम जनरेट होगा ना वहां पर लिखा हूँ आए तो कोई अगर पर को इंफोर्मेशन यह निया अपरेटर को तो वह चीज हम दे सकते हैं सर्फिस पैरामिटर में में स्टॉक कितना छोड़ना है थो आ यहां पर फीड प्लेन कहा है रीट्रेक्ड प्लेन कहा है वह भी आरह रहा है रफिंग पैरामिटर में जांगा अगर मैं तो स्टेप डाउन आएगा कि स्टेप कितना देना है हमारे को यह हर बारी कट कितने का लगाएंगे तो मालो मैंने पॉइंट एट का कट लगाया तो यहां पर अलग-अलग पॉकेट के पैरामिटर्स है कि हमारे को टूल पाथ चलाना कैसा है तो मालो मैं हाई स्पीड ले रहा हूं और टूल का स्टेप ओवर टूल के डाय का 45 प्रसेंट लेंगे हम स्टेप ओवर फिनिशिंग कट में एक पास चाहिए मुझे पॉइंट टू का दे देता हूं ना ताकि सारा कटिंग करने के बाद एक फिनिशिंग का कट भी लगे है ओके करेंगे तो यह टूल पाथ जो है जनरेट हो जाएगा ठीक है तो यह नीचे देखो कैलकुलेशन हो रही है तो यह टूल पाथ हमारा जो है क्रियेट हो जाएगा इसको टॉप व्यूकर करके देखेंगे तो यह ऐसा नहीं है और सबसे अच्छी बात मास्टर कैम की क्या है कि कभी भी इसकी जमेटरी पर क्लिक करके यहां पर भी डबल क्लिक किया जा सकता है और इसकी जो कंटेनमेंट बांडरी है इसमें हम हम यह बांडरी और यह बांडरी तो दोनों बांडरी भी सेलक अ हूए तो अब capable प्टन दबानेगे तो यह डी जेन्रेट होने लग जाया उ प्टश पर pró have a कि एक ही बार में दोनों चीजों को कटिंक कर सकते हैं क्योंकि मेरे पास 3D model है तो उसकी depth का भी कोई बहुत ज़्यादा फरक नहीं पड़ता depth भी automatically generate होता है ठीक है अगर इसको verify करके देखना है तो यहां से verify का बटन है verify पे click करेंगे तो यह एक नई window खुलेगी जिसके अंदर verify करके देख सकते हैं बहुत सारे लोग सोचते हैं कि mastercam के अंदर 3D की programming बहुत मुश्किल है पर सचाई यह है कि 2D से ज़्यादा असा तो speedum change करके इसको verify करके देख सकते हैं कि कहा कहा कटिंग होनी है कैसे कैसे जो हमारा बीच वाला पार्ट है वो आटोमेटिकली छोड़ देगा अगर हमारे को इसका program generate करना है तो दो चीजों का ध्यान रखना पड़े पहली चीज मेरी file file के अंदर machine कौन सी है तो यहां से हम replace कर सकते हैं जो भी हमारी machine हो ठीक है जैसे यह ब्रिजपोर्ट की है generic faddle की है mistubishi की है मजाग की है hide and end की है तो जो भी आपकी machine है 3x की है 4x की है mm वाली है यह inches वाली है vertical milling machine है कौन सी machine है तो जो भी machine है हम यहां पर milling 3x vertical milling machine select कर रहे है mm की तो वो machine select कर ले नहीं ठीक है थोड़ा सा यह calculation में time लगाएगा पर machine select करने के बाद यहां पर यह जी वन आ रहा है post selected operation इस पर click करेंगे तो यह देखो यहां पर लिखा हुआ आगा generic fanuk 3x मिली तो यह fanuk का program generate होगा अगर आपको dot text file चाहिए तो यहां पर dot text लिख लो अगर nc file चाहिए तो nc लिख लो अगर कोई और file चाहिए जैसे कई machine हो में cnc चलता है कई हो में कुछ और चलता जो भी extension चाहिए वो यहां पर लिखने के बाद ओके कर लो तो carrot nc चाहिए हमारे को क्योंकि हमने fanuk का select किया है तो dot nc कर दो ओके तो यह क्या करेगा file को save करेगा dot nc में ठीक है तो यह mil 2ax dot nc file है इसको save कर दो तो एक नई window खुलेगी जिसको बोलते है code expert उस code expert में जो है हमारा model जो है save है तो यहां पर यह देख़ो है generate कर रहा है भी जो हमारी file है वो save हो जाएगी उसके अंदर code expert के अंदर यह code expert को खोलेंगे अगर हम तो यह हमारा जो है फानों का code जो है निकल के आगया अगया थीक है तो अभी यह single file का है single tool path का अगर मुझे multiple atc वाला करना है तो जो हमने टूल दिया देखो वही टूल आ गया यहां पर जो हमने कमेंट दिया था वह यहां पर कमेंट भी लिखा हुआ आ गया दस नंबर में और जितनी हमने पिंडल स्पीड दी थी जितना हमने सपोर्ट उसके अकॉर्डिंग ही प्रोग्राम बने गया तो सारा कुछ अगर मेरे को इस प्रोग्राम की एक फाइल बनानी होती है प्रोग्राम बनाने के बाद जो ऑपरेटर के लिए काम आएगी तो यहां पर राइट क्लिक करके टूल लिस्ट पर क्लिक करूंगा अगर मैं तो एक टूल की लिस्ट बनी हुई आ जाएगी इस प्रोग्राम के लिए इस फाइल में कौन-कौन सा टूल यूज हूँ मालो अगर हमने एक से जादा ऑपरेशन किये हुए और अलग-अलग टूल से किये हुए मालो यहां पर हम एक और अपरेशन करते हैं कि पॉकट का करते हैं इन दोनों विंडव में इन दोनों पॉकेट चेंदर अधर रहा हुए है कि हमारे को इस बांडरी से बाहर नहीं जाना ठीक है और मैं टूल को यह और यूज कर लेता हूं थोड़ा चोटा टूल यूज कर रहा हूं ठीक है बाकी सारी चीज़ें हम वैल्यू भड़ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ओके करेंगे तो यह हमारे दोनों में प्रोग्राम बन दो हूं ठीक है इस पर भी करी देते हैं तो सारे को मैंने डबल क्लिक किया है हम सिंगल सिंगल करके भी कर सकते हैं पर डबल क्लिक करने से फायदा यह है कि सारे एक बार में सेलेक्ट हो जाता है गंटेनमेंट नब री में एक बॉंडरी ये ले लो और साथ में ये बॉंडरी भी अ ये बाları वाली दो ये बार बार बाई हैं तो ये इस एरिया में चले गा लोन बारई के अंधर अगर एक सब्सक्राइं नीज़ बाएंडरी होगी तो र्यूंट या को चोड़ देए। तो एक टूल और ले लेते हैं। सिरस्फ समझने के लिए ले रहे हैं। कोई भी तूल ले ऽकते हैं। ज़ि ऐन कोई ले सक्ते हैं। पारमिटर लग यहाग है। तो यहान पर क्लिक करो, शिफ्ट दबाके क Aegis तो में बइसे स्वाच, बढ़ा हो गया तो मिने बढ़ा हो गया, तो उस this divine है तो जो हम बाॉंडरी सेक्ट करनेंगे उसके हिसाब से हमारा टूल जो है चलेगा तो अब मैंने तीन प्रोग्राम बना दिए यह एक नंबर है यह 216 है यह भी तो टूल नंबर चेंज कर सकते हैं कुछ भी चेंज करना है जैसे इसकी जमेटरी में कंटेनमेंट देना है जो जो बाउंडरी में सेलेट कर लूँगा कि इस बाउंडरी के बाहर बाहर रहना हमारे के तो अमरे के बास रीजनरेट दबाने की जुरूरत है तो वो उतने एरिये को छोड़ देगा यहां जमेटरी के अंदर जब हम जाते हैं कंटेनमेंट तो यह एरो नजर आ रहे हैं देख रहे हैं तो यह जो लूप है इसके एरो की डिरेक्शन को मैं रिवर्स कर सकता है यह जो लूप है इसके एरो की डिरेक्शन को मैं रिवर्स कर सकता है अंदर वाला यह छोटा एरो तो अंदर वाली साइड होना चाहिए तो जन्रेट करते हैं एक पर ही फिर से कौन से एरिये में हमारे को चलाना है यह उल्टा हो गया हमरे को लगता है तो हम जाते हैं इन तीनों को ही रिवर्स करते हैं रिवर्स रिवर्स इसको भी रिवर्स करते है तो कि जन्रेट चला हम मुदा हमारे यह है कि हम इन तीनों को कट कठा प्रोग्राम बनाना चाहते हैं तो हमके टूल लिस्ट के अंदर तो टूल लिस्ट में हमारे को तीनों टूल दिखाने लग गया तो इसने दूस तारह कर दिए अपने आप नाम नोगरा चेंज कर दिए और अगर मेरे कोई इस पर जाओंगा मैं सेटप शीट पर तो सेटप शीट में हम कुछ भी नाम दे सकते हैं जौब का नाम कंपनी का नाम सारा कुछ देने के बादे यहां पर कैप्चर की आप्शन है इमेज एड कर सकते हैं कोई पर्टिकुलर शेप में अगर फोटो कीच इसना चाहते हैं हम ऐसे करके तो यहां पर कैप्चर कर दो तो वह कैप्चर हो जाएगी ओके करेंगे फायदा क्या है जैसी मैं ओके करूंगा तो यह सारे टूल पाथों का हमारे को एक लिस्ट बना के देगा भी इसमें कौन-कौन सा ऑपरेशन हुआ कैसे कैसे हमारा टूल लिस्ट आ जाएगी मॉडल की उसके अंदर स्टॉप क्या है उसका साइज उसके अंदर हमारा कौन सा ऑपरेशन हुआ उसमें आर्पीम कितने थे फीड कितनी थी टूल कौन सा यूज हुआ सेकिंड ऑपरेशन क्या है जिससे ऑपरेटर को बड़ा असानी होगी काम करने में कि कौन सी जगह हमारे को काम करना में कौन सी जगह हमारे को छोड़ है और थे कि कभी भी किसी भी वक्त हम किसी भी जामेटिर को ट्y Crash कर सकते हैं अ疑न आगि झाल में कि supports everywhere many इंवांडरी तो यह बांडरी एंड भी कर सकते हैं जो भी एड की है उसको उसका छोटा वाला एरो किस साइड होना चाहिए यह चीज का भी धियान लखना जन्रेट करेंगे को के करेंगे रीचेन आल कर सकता हूं है बॉंडरी सेलेक्ट कर सकते हैं फिर से जन्रेट कर दो अ मैं हुआ यह हमारा प्रोसेसिंग जो है चलर पाई हर जो भी मतलब हमारे कहने का मतलब है कि जितने मर्जी divisum भाज हो एग हो दो हो तीनो चार हूँ जितने वबी बढ़ाद है सब में हो प्रोग्राम में एक साथ generate कर सकते हैं और अगर सब का जी कोड जन्रेट करना है तो यहां टूल पाथ पर क्लिक करो तीनों सेलेक्ट हो जाएंगे तो यहां पर जी वन पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो यह तीनों टूल पाथ का अलग अलग प्रोग्राम एक ही फाइल के अंदर यानि क हमारे पास 80 सी लगी होनी चाहिए मशीन पर जिसमें हम तीन टूल आटोमेटिकली चेंज करना चाहते हैं तो बारी बारी आटोमेटिकली टूल भी चेंज हो जाएगा क्योंकि हमने तीनों को एक साथ सेलेक्ट किया हुआ है तो यह अपने आप उस हिसाप से कोड लेगा और अपने आप जो है मशीनिंग भी करते हैं तो जब तक यह जनरेट कर रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना है अगर कुछ भी नया सीखने को मिला है तब ही लाइक करना है अदरवाइस नहीं करना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर और भी वीडियो देखनी है और कि जाए ज्यादा लोगों के साथ शेयर करना कोई दिक्कत आये तो कमेंट बॉक्स में लिखना कोशिश करेंगे कि नेक्स ट्रेवर में उसको सॉल्व करने कि यह हमारा जो है जी कोड जन्रेट हो जाएगा तो यहां भी यह टी वन आ रहा है तो मैं इसको बड़ा करके यहां से फाइंड कर लूँगा कि टी को नेक्स्ट करेंगे तो यह देखो यह आया एक यह टूल है दो सुस्तारा नंबर एक और बैक करेंगे तो यह 216 है तो यह आटोमेटिकली टूल चेंज भी कर लेगा और सारा कुछ आटोमेटिकली प्रोग्राम जन्रेट भी कर लेगा तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है बैल आइकन पी दबा देना है जितने भ करेंगे जार ज्यादा लोगों के साथ तो जार ज्यादा लोगों माश्री कैम सीख सेके